नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे मानव जनन यानी ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में। दरअसल दोस्तों मानव जनन के अंतर्गत आता है लैंगिक जनन, जो कि बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अक्सर परीक्षाओं में दोस्तों लैंगिक जनन संबंधित प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। ये लैंगिक जनन क्या होता है, इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में जिक्र करना रहता है। तो दोस्तों ये लैंगिक जनन है क्या, इसके बारे में जरा हम लोग जिक्र करते हैं। लैंगिक जनन, दरअसल दोस्तों जो लैंगिक जनन होता है ये प्रक्रिया बड़ी ही सिंपल होती है, है तो बड़ा ही टिपिकल, लेकिन बड़ा आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों नर यानी पुरुष, मादा यानी स्त्री। नर यानी पुरुष के अंदर दोस्तों गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, फोर्टी सिक्स होती है, छियालीस होती है। यही मादा स्त्री के अंदर गुणसूत्रों की संख्या दोस्तों कितनी होती है, छियालीस होती है। अच्छा, जब दोनों का अर्धसूत्री विभाजन होगा तो ये तेईस तेईस में क्या होंगे, विभाजित हो जाएंगे। ये भी दोस्तों तेईस तेईस में क्या होंगे, विभाजित होंगे, जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तब। ये बात समझ में आई। अब आपको ये ध्यान में रखना है, नर यानी नर के अंदर गुणसूत्रों की संख्या होती है दोस्तों छियालीस, और जब अर्धसूत्री विभाजन होगा तो नर के अंदर नर युग्मक तैयार होगा, और नर युग्मक क्या है, इनके गुणसूत्रों की संख्या दोस्तों क्या है, तेईस है। यही मादा है, मादा यानी स्त्री, इनके अंदर मादा युग्मक तैयार होंगे, उनके गुणसूत्रों की संख्या दोस्तों कितनी होती है, तेईस होती है। बात समझ में आई। होता क्या है जरा ध्यान दीजिए, नर में नर युग्मक तैयार होता है, मादा में मादा युग्मक तैयार होते हैं। नर में नर युग्मक की संख्या तेईस होती है, मादा में मादा युग्मक की संख्या तेईस होती है। जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में संयोग करते हैं तो युग्मनज बनता है, और ये युग्मनज दोस्तों कहाँ पर बनता है, भ्रूण में बनता है, और भ्रूण में ही एक नए संतान की उत्पत्ति होती है। दरअसल दोस्तों यही जो प्रोसेस होता है, यही जो प्रक्रिया होती है, लैंगिक जनन कहलाता है। अब ये लैंगिक जनन होते कितने प्रकार के हैं, तो यहाँ से हम लोग दोस्तों जरा समझते हैं। लैंगिक जनन दोस्तों निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। लैंगिक जनन तीन प्रकार के होते, कौन कौन, निसेचन पूर्व घटना, निसेचन, निसेचन पश्च घटना। अब जरा दोस्तों हम लोग जानते हैं ये निसेचन पूर्व घटना, निसेचन, निसेचन पश्च का मतलब क्या होता है। निसेचन पूर्व की जो घटनाएं होती है दोस्तों वो कुछ इसके अंतर्गत आती हैं, जैसे नर के अंदर गुणसूत्रों की संख्या छियालीस है, मादा के अंदर गुणसूत्रों की संख्या छियालीस है। जब अर्धसूत्री विभाजन होगा तेईस तेईस में टूट जाएंगे, इधर मादा के अंदर अर्धसूत्री विभाजन होगा तेईस तेईस में टूट जाएंगे। दरअसल दोस्तों ये है निषेचन पूर्व घटना। बात समझ में आ रही है? वहां पर युग्मक जनन होता है, युग्मक का स्थानांतरण होता है, यहाँ पर दोस्तों युग्मक वगैरह का निर्माण होता है और निषेचन पूर्व घटना होती है। ठीक, तो दोस्तों अगर नर के अंदर नर युग्मक तैयार हो रहा है, मादा के अंदर मादा युग्मक तैयार हो रहा हो रहा है, तो इसे दोस्तों हम लोग कहते हैं निषेचन पूर्व घटना। अब ये निषेचन क्या है दोस्तों ये बताइए। जब नर के अंदर नर युग्मक तैयार होगा, मादा के अंदर मादा युग्मक तैयार होगा, जब दोनों आपस में संयोग करेंगे तो युग्मनज बने, बनेंगे, राइट। तो यही युग्मनज दोस्तों जो प्रक्रिया होती है इसी को हम लोग निषेचन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? निषेचन। नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में संयोग करके जो युग्मनज का निर्माण करते हैं दोस्तों, इसी प्रक्रिया को हम लोग निषेचन कहते हैं। युग्मनज का दोस्तों निर्माण होना ही निषेचन कहलाता है। बात समझ में आ रही है? निषेचन पश्च घटना क्या है दोस्तों? निषेचन पश्च घटना में हम लोग अध्ययन करते हैं, जैसे भ्रूण, भ्रूण से सब संबंधित चीजों का हम लोग अध्ययन करते हैं, तब नए संतान की कहीं पर जाके उत्पत्ति होती है। तो दोस्तों ये जो घटनाएं होती हैं कहीं ना कहीं मिलाकर, ये हम लोग निषेचन पश्च घटना के अंतर्गत चीजों का हम लोग अध्ययन करते हैं। निषेचन पश्च घटना के मतलब आप समझ पाए, निषेचन पश्च घटना में घटना में जैसे दोस्तों भ्रूण होता है, अंडकोशिका होता है दोस्तों, अंडाशय वगैरह होते हैं और शुक्राणु होते हैं दोस्तों। जो नर होते हैं, नर युग नर के अंदर शुक्राणु बनते हैं, मादा के अंदर अंडकोशिका होते हैं जहाँ पर अंडाशय वगैरह का निर्माण होते हैं। जब दोनों आपस में मिलते हैं तो युग्मनज वगैरह बनते हैं, भ्रूण में नए संतान की उत्पत्ति है दोस्तों। तो इस प्रकार से हम लोग समझ पाए निषेचन पूर्व घटना, निषेचन और निषेचन पश्च घटना के बारे में सीख पाए। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो लेक्चर मुलाकात करने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching, thanks for धन्यवाद।